दो हजार चौबीस से पहले यूपी में योगी को लेकर क्या हो रही है बीजेपी में कोई बड़ी प्लाइनिंग सवाल सब का कि मोदी के पास उशाह तो योगी के पास कौन गुजरात मॉडल से पी-म का चहरा बने मोदी क्या योगी का यूपी मॉडल कर पाएगा कमाल योगी स्टाइल से खफा है शाह तो क्या होगा योगी का प्लान 6 साथ में योगी ने कर दिया ऐसा कमाल की गुजरात मॉडल से आगे निकल गया यूपी मॉडल बदलते तेवर देख ठना गया शाह कमा था योगी का पड़ता कद और मजबूत होती शक्सियत से इस शक्स को सबसुजादा दिक्कत 2024 से पहले बड़ा फेर बदल होने के संकेत लेकिन योगी भी तयार ये चहरा उत्तरप्रदेश की सियासत के साथ साथ केंदर की सियासत में भी खलबली मचा रहा है योगी का तिलिस में ही ऐसा है कि ना तो कोई इनका राइट हेंड बन पाता है और ना ही कोई इनके साथ चाड़की जैसी कोई भूमिका निभापाता है योगी की सखसियत ही ऐसी करिश्माई है कि वो अखेले दंपर ही दूसरों को सबक सिखाने का माददा रखते हैं चाहे वो हिंदू युवा बाहिनी के नितुर्तों का काम हो, या फिर उत्तरप्रदेश में सरकार चलाने की शैली, योगी ने जो किया वो अपने दम पर किया, केंदरी नितुर्तों ने उनको सीमाओं में बांधने की कोशिश की, लेकिन सीमाएं सिर्फ संकेत साबित हुई, योगी के सामने आये तो कई, लेकिन टिक एक भी नहीं पाया, उससे भी गजब ये है कि अब योगी की करिश्माई छबी, उनी की पार्टी में कईयों को खटक रही है, बीजेपी की खासियत ये है कि जिसने काम किया, उसी को मौका मिला, मोदी ने गुजरात मोडल पेश किया, तो फिर वो पी-एम का फेस बने, और पी-एम बनकर देश का नित्रुत किया, अब बारी सी-एम योगी की है, सी-एम की कुरसी जब योगी को सौपी, तब वो ना तो पी-एम मोदी को पसंद थे, और ना ही शाह उनके साथ थे, लेकिन आरेसस ने उनका साथ दिया, और फिर शाह मोदी को भी साथ आना पड़ा, योगी ने योपी में सियासत का ऐसा मोडल पेश किया, कि गुजरात मोडल पीछे चूट गया, और गुजरात मोडल पीछे चूटा, तो उनका कद भी मजबूत हो गया, दावा किया जा रहा है कि योगी का स्टाइल ऐसा है कि वो 2024 में तो नहीं, लेकिन 2029 में पीम पत के प्रबल दाविदार बने, और यही वज़य है कि अब वो जिनकी आँखों में खटक रहे हैं, वो कोई बड़ा उलट फेर कर सकते हैं, लेकिन CM योगी के खिलाफ उलट फेर करने की जितनी बार कोश उतनी ही बार ऐसे मनसूबे वालों को मूह की खानी पड़ी, बात ये भी है कि योगी के बाद यूपी में नंबर दो कौन, तो चेहरे कई सामने आते हैं, लेकिन रुत्बा किसी का भी नहीं दिखता, चाहे वो केशो प्रसाद मौर रहे हों, या फिर दिनेश शर्मा, या बिरजेश पाठक और आईये ऐसा दिकारी रहे अरविंद शर्मा हों, योगी के कदपो कम करने के लिए चाड़क के तौर पर इन नेताओं को तहनाती तो दी गई, लेकिन सीम योगी की सियासी शैली के आगे, ये सब चीनी कंपानी साबित हुए, इन नेताओं को कुरसी त नहीं गए और यूपी में सीम योगी अकेले दम पर विरोधियों को छका रहे हैं, हालकि सवाल तब भी पूछे जा रहे हैं, गजब बात तो ये है कि 2017 में यूपी चुनाओ, मोदी के चेहरे पर लड़ा गया और सीम योगी बने, 2022 का विदान सभा चुनाओ योगी के चेह साल थी, और जब योगी पहली बार सीम बने तब उनकी उम्र मातर 45 साल थी, दोनों ही नेताओं के उम्र के फासले में अंतर जरूर है, लेकिन उम्र के साथ ही सियासी तज़ुर्बा और काम करने का अंतर बेहद अलग है, मोदी के हर काम के चाड़क शाह रहे हैं, लेकिन य कल्प के तोर पर योगी को देखते हैं, और योगी ने उतर प्रदेश में जो अव्यान छेड़ा है, उसने तो तमाम सरकारों के मोडल्स को भी फेल कर दिया है, फिर चाहे वो गुजरात मोडल हो, या फिर केंद्र की सरकार के विकास की दलीर हो, उतर प्रदेश का कद बढ़ा है, तो वहीं सियाम योगी की बढ़ती लोग प्रियता भी कईयों के लिए चुनोती है, शाह को लोग मोडी के उतरा दिकारी के तौर पर देख रहे हैं, लेकिन सियाम योगी को लोग प्रबल दाविदार मान रहे हैं, ऐसे में सियासी जानकार और वरिष्ट पत्र अब देखना ये है कि कैसे सियाम योगी खुद की दाविदारी को बचा कर रखते हैं, और अगर उत्तर प्रदेश में कोई फेर बदल होता है, तो वो क्या होता है, ब्योरो रेपोर्ट मीडिया हल चल